डायबिटीज एक ऐसी बीमारी है जिसे ठीक नहीं किया जा सकता है, लेकिन इसे कंट्रोल करना हर किसी के बस की भी बात नहीं है। बहुत से एक्सपर्ट बताते हैं कि आप खुद को शारीरिक रूप से सक्रिय रखकर और सही फूड्स का चयन कर अपने ब्लड शुगर को कंट्रोल कर सकते हैं। हालांकि कुछ फूड्स ऐसे भी हैं जो अचानक आपके ब्लड शुगर को बढ़ाने का काम करते हैं, इसलिए इनसे बचना बहुत ही जरूरी होता है। आज के इस वीडियो में हम आपको पांच ऐसे फूड्स के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके सेवन से मात्र कुछ ही मिनटों में आपका शुगर लेवल 300 मिलीग्राम को पार कर सकता है। आइए जानते हैं कौन से हैं वो फूड। नंबर एक, white starch, white bread, pasta, सफेद चावल। इन सभी चीजों में मौजूद कार्ब की मात्रा बहुत ज्यादा होती है और उतनी ही कम होती है फाइबर की मात्रा। इन चीजों को साथ में खाने से आपका ब्लड शुगर लेवल बहुत ज्यादा बढ़ सकता है। वहीं दूसरी तरफ अगर आप फाइबर से संपन्न फूड्स का सेवन करते हैं तो यह आपके ब्लड शुगर लेवल को कम करने का काम करते हैं। इन चीजों में पाई जाने वाली स्टार्च की मात्रा आपके ब्लड शुगर लेवल को बढ़ाने में काफी मदद करती है, इसलिए इन चीजों से परहेज करना चाहिए। नंबर दो, sugar drinks. Artificial fruit drink, ice tea, soda. Diabetes से पीड़ित लोगों के लिए शुगर ड्रिंक सबसे खराब पेय ड्रिंक में से एक है। सोडा और शुगर की ड्रिंक्स में कार्ब की मात्रा बहुत ज्यादा होती है, जो आपको ब्लड शुगर लेवल बहुत तेजी से बढ़ाने का काम करती है। इसके अलावा इसमें मौजूद फ्रक्टोज की उच्च मात्रा इंसुलिन रेजिस्टेंस से जुड़ी हुई है, जो कहीं ना कहीं मोटापे, फैटी लीवर और दूसरी बीमारियों से संबंधित है। नंबर तीन, सुबह का नाश्ता। म्यूसली, कॉर्नफ्लेक्स। अगर आप सुबह उठकर कटोरा भरकर फ्लेक्स और म्यूसली खाते हैं तो आप गलत कर रहे हैं, क्योंकि इनमें कार्ब की मात्रा ज्यादा होती है और प्रोटीन कम होता है। डायबिटीज के लिए भूख को शांत करने का बेहतर विकल्प है हाई प्रोटीन और लो कार्ब वाला नाश्ता। अगर आपको डायबिटीज है तो इस प्रकार के नाश्ते से बचना चाहिए। नंबर चार, ड्राई फ्रूट। ड्राई बेरी, सूखा आम। जब कोई फल सूख जाता है तो उसमें पानी की कमी हो जाती है, जिसकी वजह से उसमें पोषक तत्वों की कमी हो जाती है और शुगर की मात्रा बढ़ जाती है। सूखे हुए फलों में शुगर की मात्रा बहुत ज्यादा होती है और इसमें चार गुना तक कार्ब बढ़ जाते हैं, इसलिए सूखे हुए फलों को खाने से बचें ताकि आपका ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में रह सके। नंबर पांच, प्रोसेस्ड फूड्स। कुकीज, नमकीन, नमक से भरे नट्स, पैकेट में बंद स्नैक्स अक्सर बहुत ज्यादा प्रोसेस्ड फूड से भरे होते हैं, क्योंकि इन्हें रिफाइंड आटे से बनाया जाता है, जो सीधे और बहुत जल्दी से ब्लड शुगर लेवल बढ़ाने का काम करते हैं। बिस्किट, चिप्स, कुकीज और दूसरे पैकेट बंद फूड्स का सेवन आपके ब्लड शुगर को सीधा बढ़ाने में काम करता है, इसलिए इन चीजों से थोड़ा बच के रहना चाहिए। दोस्तों, यह जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।